माननीय अध्यक्ष महोदय, खंड एक, जी नहीं। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण अंतर्गत उन्नीस हज़ार तीन सौ बाईस पात्र परिवार तकनीकी समस्याओं के कारण आवास प्लस पर अपलोड होने से वंचित रहे। वंचित पात्र परिवारों को योजना की वरीयता सूची में शामिल आवास प्लस पर अपलोड कराने हेतु ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार के पत्राचार किया गया, जिनका विवरण परिशिष्ट एक पर संकलन है। भारत सरकार के पत्र दिनांक दस तीन दो हज़ार बाईस द्वारा किसी भी राज्य के वंचित परिवारों को आवास प्लस पर अपलोड कराने के प्रस्ताव पर विचार नहीं किए जाने बाबत अवगत कराया गया। तत्पश्चात दिनांक पाँच पंद्रह चार दो हज़ार बाईस एवं बाईस एक दो हज़ार तेईस द्वारा केंद्र सरकार से पुनः आग्रह किया गया है।
माननीय अध्यक्ष महोदय, मेरा आपके माध्यम से सम्मान्य मंत्री महोदय से निवेदन है कि क्या ये सही है कि प्रधानमंत्री आवास के वंचित पात्र परिवार जो वरीयता सूची में थे, जिन अधिकारी और कर्मचारियों की गलती की वजह से प्रदेश में तेईस लाख से ज़्यादा परिवार वंचित रह गए, क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करने का विचार रखते हो? क्योंकि ये अपलोड उनको करना था उनके आवास पर जाकर।
मान्य प्रश्न प्रश्न पूछ लिया, क्यों की उत्तर है, उत्तर प्रश्न।
प्रश्न पूछ रही हूँ, क्या उनके खिलाफ कोई गलत जो उन्होंने गलती करी है उसकी सजा देने का आपका विचार है ताकि आगे भविष्य में ऐसी गलती न हो?
हाँ मान्य, फिर आप ताकि आप बेटे आप मान्य प्लीज माननीय मंत्री आप बेटे एक एक का उत्तर दें।
पहली बात तो मैं माननीय अध्यक्ष महोदय कि इन्होंने बूंदी जिले का प्रश्न पूछा है और स्टेट लेवल की बात है। दूसरा इन्होंने प्रश्न पूछा है वो भी गलत पूछा। आवेदन ऑनलाइन नहीं है, ग्राम सभाओं के द्वारा इकट्ठे किए जाते हैं, उसके बाद आगे पंचायत समिति जिला परिषद के अप, अपलोड होने के बाद आवास प्लस पे जो वंचित रहे परिवार, इस तरह तो टोटल नौ लाख बाईस हज़ार हैं totally rejected by upload. Rajasthan की बात करें तो ये परिवार वंचित रहे तो नेट धीमी गति से चला। बहुत अन्य ऐसे कारण थे कि एकड़ के मतलब इकाई की जगह मतलब एकड़ हो गया, बीघे की जगह कहीं मोबाइल नंबर की जगह लैंडलाइन हो गया, तो बहुत सारे ऐसे कारण रहे जो अधिकारियों की वजह से नहीं, कुछ कारण अन्य भी रहे जो समय पर सूचना नहीं मिल सकी। और समय हमने भारत सरकार से कि हमने चिट्ठी लिखी, मुख्यमंत्री ने चिट्ठी लिखी, सी एस लेवल पे चिट्ठी लिखी गई।
वो मुझे तो पता है साहब, टाइम मुझे क्या है, सेक्रेटरियों की गलती की वजह से रहे।
उन्होंने एक बार मौका दो हज़ार उन्नीस मार्च में दिया था हमें, तो उस समय कुछ परिवार अपलोड हुए और कुछ रिजेक्टेड बाय सिस्टम, क्योंकि कहीं खाना पूर्ति फॉर्म रहेगी उस वजह से वो निरस्त हो गए। फिर भी हम चाहते हैं कि भारत सरकार के, के को आप भी कहें, मंत्री जी को कहें, प्रधानमंत्री जी को कहें कि नौ लाख बाईस परिवार ये वंचित हैं, ये जुड़ जाएं और पात्रता मिल जाए तो आवास मिल सकेगा।
माननीय अध्यक्ष जी, मेरा इतना सा निवेदन है, क्या विभाग इन वंचित पात्र परिवारों को केंद्र सरकार की स्वीकृति अगर आपको नहीं मिल पा रही है तो क्या इनको जो हमारी दो हज़ार तेरह में मुख्यमंत्री आवास योजना चलती थी उसमें दिए जाते थे उसी तर्ज पर दोगे, देने का विचार रखते हो, या जो हमारी जो फ्लड में आप जो अभी जिस तरह से आपने सिस्टम चला रखा है कि हम फ्लड में इनको लाभ देंगे तो उन्हीं में इनको जोड़ दिया जाए, इन दोनों में से किसी योजना में जोड़ना चाहते हो क्या? क्योंकि सेक्रेटरी लेवल।
मैं बैठे आप आप बैठे प्लीज।
प्रधानमंत्री आवास योजना में भारत सरकार का साठ परसेंट है और स्टेट का चालीस परसेंट है, तो भारत सरकार से क्यों नहीं दिलाते हो आप? वहीं से दिलाओ पैसा। अभी दो दो हज़ार तेईस का जो लक्ष्य है वही आवंटित नहीं किया है, तो उसको आगे बढ़ाएं।
अगला प्रश्न श्री।